कमेंट बॉक्स में वेलकम बैक श्रीशान्थ लिखना ना भूलें क्योंकि आपको बता दें कि सुप्रीम कोट ने एक बड़ा फैसला सुनाते हुए श्रीशंथ को बाइजद बरी कर दिया है और कहीं न कहीं BCCI को भी कह दिया है कि वो भी तीर महीने के अंदर श्रीशान्थ को उनकी बात रखने का मौका दें और उनके उपर से लगा आजीवन बैन हटा दें जी आपको बता दें कि सुप्रिंग कोट ने माना कि जो श्रीशंथ को दी गी थी सजा वो पूरी हो चुकी है आजीवन बैन लगाना बहुत बड़ी बात है और इतनी सजा नहीं बनती है आजीवन बैन को हटाया जाए आपको बता दें इसका सीधा सीधा फायदा होगा श्रीशंथ को और श्रीशंथ की वाफस ही हो सकती है एक बार ना केवल इंडिया क्रिकेट टीम में बलकि IPL में भी तो कहा जा सकता है कि श्रीशंथ के लिए आज का दिन बहुत ही यादगार बड़ा है जब उन्हें सुप्रिम कोर्ट ने बाहिजद बरी कर दिया है तो आप भी कमेंट बॉक्स में कांगर्चिलेशन स्टेशन दिखना ना भूलें